निर्वाचन आयोग ने शनिवार को लोगसभा चनाव 2024 की तारीखों की घोशना कर दी इस बार 19 अप्रेल से 1 जून के बीच 7 चरणों में चनाव संपन होंगे मदगरना 4 जून को आएगी मुखे निर्वाचन आयोग तो राजियो कुमार ने बताया कि अठार्मी लोगसभा के गठन के लिए चनाव कारेकरम घोशत होने के साथ ही देश में आचार सनहितातकाल प्रभाव से लागो हो गई है इसके साथ ही सरकार ऐसा कोई नितिगत फैसला नहीं कर सकेगी जो मददाताओं के फैसले को प्रभावित कर सके कुमार ने बताया कि लोगसभा चनाव 2024 में कुल 97 करोड पंजिकरत मददाता हैं इनमें से 49.7 करोड पुरुष हैं जब कि 47.1 करोड महिलाएं और 48,000 ट्रांसजेंडर शामिल हैं साल 2019 के चनाव में मददाताओं के कुल संख्या 90 करोड थी उनने बताया कि ऐसे में मददाताओं के संख्या 1.8 करोड है जो पहली बार मददान करेंगे और मददाता सूच में 85 साल से अधिक उम्र के 82 लाक और 100 साल से अधिक उम्र के 2.18 लाक मददाता शामिल है कुमार ने बताया कि देश भर में मददाता लिंगानुपात 948 है और 12 राजयो वकिंद्र शासित प्रदेशों में पुरुष मददाताओं के तुल्ला में महिला मददाताओं के संख्या अधिक है उन्होंने कहा कि देश में 10.5 लाक से अधिक मददान केंडर होंगे और 55 लाक एलेक्ट्रोनिक बोटी मशीन यानि EVM का इस्तमाल किया जाएगा उन्होंने कहा कि आयोग हिंसा मुक्त चुनाओ कराने के लिए प्रतिबद है दो नए निर्वाचन आयुकतो ग्यानेश कुमार और सुखबीर सिंग संधु के साथ मुक्यत निर्वाचन आयुकत राजयो कुमार ने कहा कि हम पूरी तरह तयार हैं और मैं मददाताओं से नुरूत करता हूँ कि वे स्याही लगवाएं उन्होंने कहा कि यह हम सभी के लिए एक एतिहासिक अवसर है उन्होंने कहा कि निर्वाचन आयुक राज़्यो चुनाओ इस तरह से कराने का वादा करता है कि वैश्विक मंच पर भारत का गोरो बढ़े कुमार ने कहा कि सभी राज़्यो में आकलन के बाद हम एक यादगार, स्वतंत्र और नश्पक्षत चुनाओ सुनश्चित करने को लेकर आश्वस्त हैं कुमार ने कहा कि आयोग ने 17 लोग सभा, 16 राश्ट्र पती चुनाओ और 400 सेदिक विधान सभा चुनाओ कर आए गया है उन्होंने कहा कि पचले 11 राज़्यों के चुनाओ शांतिपुर्ण और हिंसा मुक्ति रहे और लगभग एक भी सीट पर दुबारा चुनाओ नहीं हुआ साल 2019 के लोग सभा चुनाओ में भी 7 चरणों में मद्दान हुआ था उस चुनाओ में कुल 91.2 करोड योगी मद्दाता थे जिसमें से लगभग 43.8 करोड महिला मद्दाता और लगभग 47.3 करोड पुरुष मद्दाता थे कुल लगभग 61.5 करोड बोट डाले गया थे और 67.4 प्रतीशत मद्दान हुआ था साल 2019 के चुनाओ नतीजों में भाजपाने 303, कॉंग्रेस ने 52 और त्रणमूल कॉंग्रेस ने 22, पसपाने 10, रंकापा ने 5, मकापा ने 3 और भाकापा ने 2 सीटे जीती थी